और उस भयानक लड़की ने उसका कलाब पकड़ दिया मेगना खुद को छुडाने की नाकाम कोशिश कर रही थी और लगातार अपने हाथ पैर जट पता रही थी उसकी लाल लाल आखे सुमित को गोर रही थी उसका हाधा चला हुआ भयानक चहरा सुमित के बिल्कुल करीब था सुमित के रॉंटे खड़े हो चुके थे वो बहुत जोरों से चिलाया उस लड़की ने सुमित के मुँ में हाथ डाल कर उसकी जबान खीच ली उसके मुँ से खुम की तार निकली तभी हलकी सी रोश्टी में उसको नज़र आया कि एक लड़की लाल साड़ी पहने हुए उसकी तरफ पीच करके खड़ी है उसके बाल खुले हुए थे और वो बहुत ही पहानक अंताज में हस रही थी एक कार तेज रफतार के साथ रोड पर गुजर रही थी कार जे म्यूजिक की आवाज आ रही थी सुमेट ट्राइब कर रहा था और मेगना उसके साथ ही बैठी हुई थी क्या हुआ तुमको इतनी तेज कार क्यों चला रहे हो क्यों डर लग रहा है और नहीं तो क्या कहीं ऐसा नहों अगले महीने वैलेंटाइन डे हमें हॉस्पिटल में स्ट्रेचर पर लेटे हुए बिताना पड़े तभी मेगना के कान में पीछे से एक फुसफुसाहट सुनाई थी ये सुनकर उसकी नजर रियर व्यू मिरर पर पड़ी तो उसने देखा कि पीछे वाली सीट पर एक बहुती बयानक लड़की बैठी हुई थी उसने लाल साड़ी पहनी हुई थी बाल खुले हुए हवा में लहरा रहे थी उसका आधा चहरा जला हुआ था और आखे लाल लाल अंगारों के जैसी चमक रही थी मेगना ने डर कर चिलाते हुए पीछे पलट कर देखा सुमित ने तभी ब्रेक लगा थी क्या हुआ मेगना पीछे देख रही थी उसकी आँखे हैरानी जे भटी हुई थी और पीछे की सीट पर अब कोई नहीं था अरे क्या हुआ कुछ बोलो की भी ऐसा लगा कि पीछे कोई है अरे प्लीज यार अब जैनुरी के मंध में मेरा एप्रिल फूल मत बनाओ कोई नहीं पीछे चलो ऐसा कहकर सुमित ने कार फिर से स्टार्ट की मेगना ने भी आगे कुछ नहीं का और उसने समझा कि शायद उसे कोई वहन हुआ होगा कुछ मिनिट बाद कार एक कैस्ट हाउस पर जाकर रुगी जहां उन्होंने पहले ही रूम बुक कर रखा था दोनों रूम में पहुँचे और फिर सुमित बोला डालिंग तुम खाना ओर्डर करो इतने में मैं फ्रेश हो कराता हूँ ये कहकर सुमित बाद रूम में चला गया मेगा ने कॉल लगाया और फिर जिन्हा ओर्डर किया जैसे ही उसने ओर्डर करके फोन रखा कमरे की लाइट्स अपने हाँ प्लेंक करने रही और उसके सामने वही बैयानक लड़की आखर खड़ी होती जो कुछ देर पहले उसको कार के अंदर नजर आई थी उसे देखकर मेगना की सांसे मानों कले में ही अटक कर रह देए और ढड़कने तेज चलने लगी वहाँच जोरों से चिमलाई और उस भायनक लड़की ने उसका गलाप पकड़ दिया मेगना खुद को छुडाने की नाकाम कोशिश कर रही थी और लगातार अपने हाथ पैर जट पटा रही थी ऐसा कहते हुए उस भायनक लड़की ने दो जटके मार कर धड़ से अलग कर दिया इस हादसे से पेखबर सुमित जब बातरूम से बाहर लिकला तो सामने का खौफनाख मनजर देखकर उसका तिल टहल उठा मेगना की लाश जमीन पर पड़ी थी उसके थोड़े से फासले पर ही उसका कटा हुआ सिर पड़ा था तभी एक भयानक हसी कमरे में गुंजी और सुमित उसको सुनकर बेहट डर गया वो बाहर भागने के लिए दरवाजे की तरब पड़ा लेकिन दरवाजा खुल नहीं रहा था रूम की लाइट्स ब्लेंक करने लगी और उसे महसूस हुआ कि वो उसके पीछे खड़ी हस रही है उसने पीछे पलट कर देखा तो वही भयानक लड़की उसके सामने खड़ी हुई थी वो एकदम से सुमित के बिलकुल करीब आ गई उसकी लाल लाल आखे सुमित को गूर रही थी उसका आधा चला हुआ भयानक चहरा सुमित के बिलकुल करीब था सुमित के रॉंटे खड़े हो चुके थे वो बहुत जोरों से चिलाया उस लड़की ने सुमित के मुँ में हाथ डाल कर उसकी जबान खीच ली उसके मुँ से खुम की धार निकली एपी वैलेंटाइन्स टे ऐसा कहकर उसने सुमित के बेट में अपना देज पंजा कुशेड दिया सुमित के बेट से अंतरया तक पाहर निकाल ली और एक तरदनाग चीक के साथ उसने तम तूड दिया अगले दिन आरियन अपने घर पर बैठा अपने फ्रेंड गोरों से बात कर रहा था यकीन नहीं होता कि मेगना और सुमित अब हमारे पीच नहीं रहे उनके रूम के अंदर उनके लवात इसरा कोई भी नहीं था फिर उनकी इतनी बयानक मौत कैसे हो सकती है यही सोचकर मेरा भी सिरधर्द कर रहा है जब रूम सर्विस बॉय उनका ओरर लेकर कमरे पे पहुचा तब तक उनका मडर हो चुका था अभी आरियन और कोरों बाते कर ही रहे थे इसी बीच आरियन के नंबर पर उसकी मम्मी का कॉल आया उसने रिसीव करके मोबाइल कान पर लगाया हलो ममी आरियन बेटा स्रिष्टी की मौत तुम्हारे लिए एक बहुत ही बड़ा हाथसा था मुझे पता है तुम उससे बहुत प्यार करते थे लेकिन मैं और तुम्हारे पापा चाहते हैं कि तुम उसके गम से बाहर आओ और दूसरी शादी कर लो ममी आप ये कैसी बाते कर रही हैं मैं स्रिष्टी को भूल कर किसी और लड़की के बारे में सोच भी नहीं सकता नहीं आरियन बेटा इतनी बड़ी लाइफ तुम अके लिए कैसे गुजारोगे लड़की अच्छी है उसकी पोस्टिंग तुम्हारे सिटी डेली में ही हो रही है तुम हमारे कहने पर एक बार उसे मिल ले ना बाकी तुम्हारी मर्जी आरियन उसकी बीवी स्रिष्टी को भूल कर किसी और से शादी करने के लिए तैयार तो नहीं था लेकिन मम्मी के कहने पर वो उस लड़की से मिलने के लिए मान गया अगली रात आठ बजे के टाइम आरियन हाल में बैठा उस लड़की के आने का उंतजार कर रहा था कुछ देर बाद डौर बेल बजी और उसने उठकर दर्वाजा खोला सामने वही लड़की खड़ी हुई थी जिसको आरियन के पेरंस ने बेजा था लड़की काफी खूप सूरत थी अरियन ने उसको घर के अंदर लिया और तोनों हाल में मैट कर बाते करने लगे उस टाइम गौरव अपने घर पर हॉल में बेठा मूवी देख रहा था तभी उसके कानों में एक बयानक सी हसी गूंजी और वो तर गया आवाज फिर से आने लगी पर अब उसमें टीवी आफ किया और इदर उदर नजरे घुमाने लगा लेकिन हाल में उसके अलावा कोई और नजर नहीं आ रहा था और हसी की आवाज बरापर आ रही थी कौन है? कौन है यह आपे? उसने ड़ते हुए सवाल किया लेकिन अभी भी कोई सामने नहीं आया तभी हाल की लाइट स्प्लिंग करने लगी और उसका डर और भी ज़्यादा बढ़ गया कौन है? सामने आओ! सामने आओ मेरे! तभी हलकी सी रोश्टी में उसको नजर आया कि एक लड़की लाल साड़ी पहने हुए उसकी तरफ पीट करके खड़ी है उसके बाल खुले हुए थे और वो बहुत ही भयानक अंदाज में हस रही थी गौरव साड़ी से चमकते हुए उसके गोरे बदन और उस पर च्छाए बिखरे बालों को देख पा रहा था लेकिन इस वक्त वो बहुत ही डरा हुआ था वो मद्धम कदमों से उसकी तरफ बढ़नी लगा उसके पास पहुँच कर उसने अपना कपकपाता हुआ हाथ उसके कंदे पर जैसे ही रखा उस लड़की में हसना पंध कर दिया कौन हो तुम? यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और बैल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी सारी निव स्टोरीज आप सब से पहले देख सकें